सो गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Disney plus Hotstar application use करते हो, उसके अंदर जो है बार बार आपको एड्स देखने को मिलती हैं, आप परेशान हो चुके हैं एड्स से, हॉटस्टार में जो भी आपको एड्स देखने को मिलती हैं, तो आपको क्या करना होगा आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं, जिससे आपकी जो एड्स हैं वो परमानेंटली बंद हो जाएंगी। यहाँ पर आप दो काम कर सकते हैं, या तो इसका जो है प्रीमियम आप ले सकते हैं, पैसा देकर आप जो है एड्स को बंद कर सकते हैं, तो ये काम आप कर सकते हैं, या, या फिर आपको सेकंड काम क्या करना होगा, आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स करनी होंगी। सबसे पहले तो आप प्ले स्टोर पे आइएगा, प्ले स्टोर में आकर आप जो है यहाँ पर लिखिएगा adsblock. यहाँ पर एप्लीकेशन मिल जाएंगी आपको बहुत सारी, किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके आप जो है यूज़ कर सकते हैं और आपको आपके हॉटस्टार में ऐड देखने को नहीं मिलेगी। अगर ये काम नहीं करता है, ये एप्लीकेशंस काम नहीं करती हैं, then उसके बाद आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद सर्च बार में आना है, यहाँ पर लिखना है डीएनएस। डीएनएस लिखने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा प्राइवेट डीएनएस, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शंस निकल कर आएंगे। आपका यहाँ पर सिलेक्ट होगा ऑटो पर, आपको यहाँ पर private DNS provider host name पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो आपको टाइप करना होगा D N S dot AdGuard dot com. आपका यहाँ पर गूगल डॉट कॉम कुछ भी होगा तो आप यहाँ पर लिखिएगा D N S dot AdGuard dot com और सेव कर दीजिएगा। ये करने के बाद आपको बैक आ जाना है, आपकी जो एड्स होंगी वो आनी बंद हो जाएंगी। अगर आपकी एड्स फिर भी आनी बंद नहीं होती हैं तो सेटिंग में आइएगा। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको गूगल देखने को मिल रहा है, गूगल पर आपको क्लिक करना है। गूगल पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा, आपको यहाँ पर एड्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इस एड्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस एड्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ये सेटिंग्स आपके सामने निकल कर आएंगी। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है delete advertising ID. Delete advertising ID पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से जो इसकी एडवर्टाइजिंग आईडी है वो डिलीट कर देनी है। डिलीट एडवर्टाइजिंग आईडी पर क्लिक करना है, जो आपकी आईडी डिलीट हो जाएगी। फिर आपको जो है एड्स देखने को नहीं मिलेंगी। ये काम आपको कर लेना है। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो फाइनली एक और काम आप कर लीजिए। यहाँ पर आपको मैनेज गूगल अकाउंट देखने को मिलेगा, मैनेज your Google account, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर सर्च बार देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आइए। सर्च बार में आपको लिखना है ऐड। यहाँ पर ऐड सेटिंग आ जाएगी, इसको ओपन करिएगा। जैसे आप इसको ओपन करेंगे यहाँ पर आपको पर्सनलाइज्ड एड्स देखने को मिलेंगी, यहाँ पर ओके करिएगा। यहाँ से इसको टर्न ऑफ कर दीजिएगा तो आपकी जो एड्स वगैरह हैं यहाँ से बंद हो जाएंगी और गॉट it पर क्लिक कर दीजिएगा। बस ये काम आपको करना है, then back आ जाना है। आप देखेंगे आपकी जो एड्स वगैरह हैं वो बंद हो जाएंगी। अगर ये सब करने के बाद फिर आपको तुरंत एक काम और कर लेना है, पावर बटन दबाना है। अपने मोबाइल को यहाँ पर आपको रिस्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा या फिर मेरी तरह रिबूट का ऑप्शन भी देखने को मिल सकता है। अपने मोबाइल को रिबूट करिएगा। जैसे आपका मोबाइल फिर ऑन होगा आप देखेंगे अपने disneyplus hotstar में एड्स देखने को नहीं मिलेंगी। सिर्फ यही कुछ काम आपको करना होगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.